हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। और आज हम एक विश्व के सबसे ऐतिहासिक दर्शनीय स्थल mataji ka mandir है, जिन्हें बाड़ी माता के नाम से जाना जाता है, के मंदिर के वहाँ जाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं रोड पर ही आपको Badi Mataji mandir जाने का रास्ता वाला बोर्ड दिख रहा होगा। तो चलिए हम बाड़ी माताजी के मंदिर की ओर चलते हैं। जैसे ही हम बोर्ड से आगे बढ़े तो हमें Badi Mataji mandir जाने का मुख्य प्रवेश द्वार दिखाई दिया, जो बहुत ही सुंदर है। इसके पास आप महिषासुर मर्दिनी की मूर्ति भी देख सकते हैं, जो आपको मतलब इतनी कलात्मक तरह से चित्रित है, ऐसा लगता है मानो असली में ही mataji स्वयं प्रकट है। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर महिषासुर मर्दिनी की मूर्ति है। चलिए आपको और बढ़िया तरीके से मैं दिखा देता हूँ ऊपर से। ये देखिए, यह महिषासुर को मारने वाली मर्दिनी है, यानी महिषासुर का अंत कर रही है mataji. फिर आगे हम देखें तो दूर से ही हमें मंदिर दिखने लग जाता है, जो बहुत ही सुंदर दिखता है। मार्बल का बना हुआ है, अंदर इनकी बहुत ही सुंदर व्यवस्था है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन प्रवेश द्वार पर, यानी मुख्य प्रवेश द्वार पर एक तो हनुमान जी है जिनके झंडे लिए हुए हैं। इस झंडे पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है जय जय सिया राम। फिर आप देख सकते हैं ऊपर शेर है और यहाँ पर लिखा हुआ बाड़ी माताजी का मुख्य प्रवेश द्वार। आगे एक और मूर्ति है, अब इसमें पता नहीं चला था इसलिए मैं बता नहीं सकता कि ये मूर्ति किसकी है। अगर आपको पता है ये मूर्ति किसकी है तो आप मुझे मूर्ति का नाम comment ज़रूर करें कि किस भगवान की मूर्ति है। फिर इसके साइड में एक और भोले शंकर की मूर्ति भी है, जो भी बहुत ही सुंदर तरीके से सजाई गई है, बहुत ही कलात्मक मतलब चित्रित की गई है। तो आपने मुख्य प्रवेश द्वार तो अच्छी तरीके से देख लिया होगा, बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया गया है, हर जगह भगवान की मूर्ति है। तो चलिए अब हम बाड़ी माताजी के मंदिर की ओर चलते हैं। ये एक बाड़ी गांव है जहां पर mataji का मंदिर है, इसलिए इसे बाड़ी माताजी कहा जाता है। अब हम बाड़ी गांव के अंदर आ चुके हैं और यहाँ से मंदिर और भी ज़्यादा नज़दीक से दिख रहा है। चलिए हम बाड़ी माता के दर्शन करते हैं और यहाँ पर एक कल्प वृक्ष का पेड़ भी है, उसे भी हम देख लेते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक सरकारी स्कूल भी बनी हुई है, जहाँ पर आपने देखा होगा कि राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बाड़ी लिखा हुआ है और पास में ही गौशाला भी है, श्री बाड़ी माता गौशाला, जो गायों के लिए यहाँ पर व्यवस्था है। फिर हम आगे बढ़े तो हमें एक कल्प वृक्ष का पेड़ दिखाई दिया, फिर यहाँ से मंदिर दिखाई दिया। चलिए हम कल्प वृक्ष का पेड़ देख लेते हैं कि यहाँ पर कोई कल्प वृक्ष का पेड़ है या नहीं। तो चलिए बोर्ड को पढ़ लेते हैं, क्योंकि यहाँ अंदर तो कोई नहीं दिखे इसलिए हम अंदर तो नहीं जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बोर्ड पर लिखा हुआ था कल्प वृक्ष। फिर चलिए अब हम मंदिर के अंदर चलते हैं।
अब हम बाड़ी माता जी के मंदिर के अंदर आ चुके हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार फर्श लगाया गया है। यहाँ पर ठहरने की व्यवस्था भी अच्छी है और पास में बहुत सारे और छोटे-छोटे मंदिर भी है। तो सबसे पहले हम बाड़ी माता जी के दर्शन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है बाड़ी माता जी। तो एक बार जोर से बोलो बाड़ी माता जी की जय। फिर हम और दूसरे मंदिर भी देख लेते हैं कि भगवान के कौन-कौन से मंदिर बने हुए हैं। तो चलिए उनको भी हम देख लेते हैं। तो हम जैसे ही थोड़ा आगे बढ़े तो हमें फर्स्ट में शिव जी की मूर्ति दिखाई दी, काले पत्थर की जो मूर्ति है मार्बल वाली वो। यहाँ पर और भी गणेश जी की मूर्ति थी। यहाँ पर पास ही धर्मशाला है जहाँ पर भोजन बनता है। ये श्री रामचंद्र जी भगवान की परिवार समेत मूर्ति है। फिर यहाँ पे ये गायत्री माता की मूर्ति है। फिर यहाँ पर ये जो झुंझार जी महाराज है उनकी छोटी सी पत्थर की मूर्ति है जिनको रथ पर विराजमान किया गया है। और यहाँ पर और भी मूर्तियाँ हैं। ये है सूर्य भगवान की मूर्ति। और यहाँ पर भोजन की ये धर्मशाला है पीछे की तरफ, यहाँ पर ठहरने वालों के लिए भोजन की व्यवस्था की जाती है। चलिए अब आगे चलते हैं। ये एक महाराज है जिनकी मूर्ति यहाँ पर स्थापित की गई है। तो आप देख सकते हैं ये महाराज बैठे हैं और यहाँ पर ये और भगवान है भैरव जी का स्थान है। और यहाँ पर ये और भी मूर्तियाँ हैं, चलिए उनको भी हम देख लेते हैं। अभी तक क्या इस मंदिर में और भी मूर्तियों का निर्माण कार्य जारी है? तो अभी तक और मूर्तियाँ नहीं बनी है। यहाँ पर एक चित्रगुप्त जी और धर्मराज जी जो महाराज है उनकी मूर्ति है। फिर आगे जो है ये और महागौरी वाली मूर्ति आती है। फिर यहाँ पर सीधे राधा कृष्ण वाली एक मूर्ति है। इस तरह यह क्या और भी निर्माण कार्य हो रहे हैं। जैसे हम चलिए पीछे की तरफ देख लेते हैं क्या है। तो ये और मूर्ति आती है। यहाँ पर ईसर गणगौर की, अभी गणगौर का त्यौहार आने वाला है तो इसलिए यहाँ पर ये पाटा लगाया गया है। और पीछे चलते हैं तो चलिए और देख लेते हैं क्या क्या है। ये देखिए एक और महिषासुर यानी का महाकाली की जो मूर्ति है वो भी है। यानी कुल मिला के दीवार पर भी और मूर्तियाँ है। कुल मिला के इस मंदिर में मूर्तियाँ ही मूर्तियाँ देखने को आपको मिल जाती है। यहाँ एक और मूर्ति है जो सरस्वती माता की मूर्ति आप देख सकते हैं। अगर आपने बाड़ी माता जी के सही से दर्शन नहीं किए तो चलिए मैं आपको वापस बाड़ी माता जी के एक बार दर्शन करा देता हूँ, यानी आपको उनकी मूर्ति वापस दिखा देता हूँ। तो आप एक बार सही से उनकी मूर्ति देख लीजिएगा। तो दोस्तों आज का हमारा टूर यहीं तक था। आपने बाड़ी माता जी के मंदिर के पूरे दर्शन कर लिए होंगे। तो दोस्तों बाय बाय, टाटा।